देखिए chapter third numerical number 3.1, ध्यान से समझिएगा कुछ चैप्टर का क्वेश्चन का मतलब क्या है। क्वेश्चन कह रहा है कि in each of the following examples of motion can the body be considered approximately a point object. आपसे ये कहा गया है, ध्यान से समझिएगा क्वेश्चन को, <clears throat> कि एक बॉडी है मोशन कर रही है, ठीक है, तो उसको पॉइंट ऑब्जेक्ट कब हम मानेंगे? तो दो तरीके से मान सकते हैं। हम आंसर खोल लेंगे, अब देखेंगे क्वेश्चन, अ, बॉडी, अच्छा हाँ हाँ हाँ, it will be point object. जरा समझिएगा खास तौर से, सावधान। अगर कोई बॉडी ऐसा मूवमेंट कर रही हो कि दो स्थानों के बीच की दूरी बहुत ज़्यादा हो और उसके बीच में बॉडी चल रही हो, मान लिया आप इस कमरे के अंदर मूव कर रहे हैं, तो आपकी साइज के हिसाब से कमरा बहुत बड़ा है क्या? बड़ा है, तो आप एक पॉइंट ऑब्जेक्ट नहीं है, आप एक ऑब्जेक्ट हैं, आपका कुछ साइज है, है ना। लेकिन अगर आप यहाँ से दिल्ली जा रहे हैं तो क्या होगा, आप पॉइंट ऑब्जेक्ट होंगे कि नहीं होंगे? यानी जब बॉडी का मोशन बॉडी की साइज से कोई मतलब ना हो रखे, ब-, या दो तरीके समझिएगा, या तो दो जगहों के बीच की दूरी बहुत ज़्यादा हो जिसमें बॉडी मूव कर रही हो तो बॉडी पॉइंट ऑब्जेक्ट होगी। सन एक पॉइंट ऑब्जेक्ट नहीं है लेकिन आपसे बहुत दूर है तो आप उसको क्या मानते हैं? Point object. नज़दीक आके देखो जरा, आँख में नहीं आ पाएगा, ठीक है। या बॉडी की साइज बहुत नेग्लिजिबल हो, यानी या तो बॉडी दो पॉइंट के बीच चल रही हो और दूरी बहुत ज़्यादा हो in comparison to the size of body, तो उसको हम क्या मानेंगे? Point object. क्योंकि पॉइंट ऑब्जेक्ट का अलग से हट के कोई टॉपिक तो था नहीं कि उसको समझाया जाए, अब क्वेश्चन आया है तो वो समझाया जाएगा। और या तो बॉडी का मोशन में बॉडी का कोई रोल ना हो, बॉडी की साइज़ का मास का कोई रोल ना हो, साइज़ का मास तो नहीं समझिए, ठीक है। जैसे मान लें पहला क्वेश्चन देखिए, ये कह या कह ये रहे हैं कि भाई बॉडी पॉइंट ऑब्जेक्ट है कि नहीं, ये बताओ। कह रहे हैं कि a railway carriage moving without jerk between two stations. एक रेलवे कैरेज है, एक रेलवे का कोच है और वो दो स्टेशन के बीच चल रहा है, उसमें कोई जर्क नहीं, स्मूथली चल रहा है, तो रेलवे कैरेज को पॉइंट ऑब्जेक्ट माना जाएगा कि नहीं माना जाएगा? ये हम मान के चलेंगे कि भाई दो स्टेशन तो दूर दूर होंगे ना, 50 60 70 किलोमीटर, ये माना जाएगा। और वो ऑब्जेक्ट कितना बड़ा है? 50 मीटर का। और 50 मीटर की चीज़ 50 किलोमीटर जाना है, वो भी जर्क नहीं लग रहा है, मतलब आराम से स्मूथली जा रहा है, तो उसको आप रेलवे कैरेज को आप पॉइंट ऑब्जेक्ट मानेंगे नहीं मानेंगे? नहीं मानेंगे। उसकी साइज भी आप कंसिडर करेंगे। आप बताएँगे कि 50 मीटर की ट्रेन है, यहाँ से कानपुर गई थी, तो ये उसकी साइज़ का आप करेंगे कुछ कंसीडर करेंगे नहीं करेंगे? वही कैरेज की बात कर रहे हैं, रेलवे ट्रेन नहीं की बात कर रहे हैं, केवल कैरेज, एक, एक डब्बा, हाँ उसको पॉइंट ऑब्जेक्ट माना जाएगा ना।
डिस्टेंस के हिसाब से अगर
तो आप थोड़ा सा स्टेटमेंट लिखेंगे कि because the, uh, distance between two station is a quite large in comparison to the size of carriage, carriage की, uh, जो है तुलना में उसका साइज बहुत बड़ा है, so it can be considered as a point object.
Train लेते जैसे आप बता रहे थे तो क्या होता?
तो तब भी अगर ट्रेन भी लेते तो कितने मीटर की होती, 100 मीटर की होगी, 500 मीटर की होती, और 70 किलोमीटर उसको जाना है तो 70 किलोमीटर क्या 500 मीटर <coughs> 500 मीटर की नहीं होती है ट्रेन, 100 मीटर की होगी, 200 मीटर की होगी, आधा किलोमीटर थोड़ी बड़ी होगी, ठीक है। अच्छा, अब यही चीज़ मान लिया अलग ये होता कि भाई एक, एक रेलवे कैरेज है कि एक ट्रेन की हम बात करें, आप यहाँ प्लेटफॉर्म पे खड़े हुए हैं, ठीक है, ये आप खड़े हुए हैं, अब उस समय जब ट्रेन आपको पास कर रही है तो कुछ टाइम लगेगा ना ट्रेन को पास करने में, एक डब्बा, दो डब्बा, तीन डब्बा, चार डब्बा, हाँ गार्ड वाला डब्बा, हाँ पास हो गई, तो टाइम लगता है ना। तो उस केस में क्या इस कैरेज को आप पॉइंट ऑब्जेक्ट मानते हैं? नहीं, इसका कुछ साइज कंसीडर आप करते, ठीक है, समझ में ही बात नहीं आई। तो यहाँ पर रेलवे कैरेज को क्या माना जाएगा, समझ में आ गई बात, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन, थोड़ी कहानी आप लिखेंगे, the distance between two stations is quite large in comparison to the size of the object, so it can be considered as a point object. समझ में बात नहीं आई। स्टेटमेंट आप चाहें तो लिख सकते हैं, as the distance between the two stations is quite large in comparison to the size of the carriage, so it can be considered. केवल यस करने से काम नहीं चलेगा। क्या आपने कहा यस नो नो नहीं यस, हाँ टीचर ने कहा यस नो, <laughs> तो ये नहीं चलेगा ना, कुछ रीजन लिखना पड़ेगा। तो पहला पार्ट समझ में आ गया। अब सेकेंड पार्ट क्या करा, बुक सही आप देखिएगा, यहाँ पर लिखेंगे तो बहुत वो लगेगा। अब monkey sitting on the top of the man cycling smoothly on a circular track. देखिए वैसे तो क्वेश्चन ये इनकम्प्लीट है, देखो सर्कुलर ट्रैक की साइज नहीं दी है कि उसकी ट्रैक की रेडियस क्या है, लेकिन कंप्लीट भी है, क्योंकि अगर NCERT का क्वेश्चन दिया है तो वो कुछ समझ के दे रहे हैं। मतलब मंकी कम नहीं है, बैठा कहाँ है कि एक आदमी साइकिलिंग कर रहा है एक सर्कुलर ट्रैक पे। अब साइकिल तो बना नहीं पाएँगे, कुछ ऐसे इससे बना, बना सकते हो, ऐसे बना दो, उसमें इससे इससे हो गया साइकिल। <laughs> क्या बात है। और इसके ऊपर आपको बैठा दो, इसे ले आप बैठ गए, ठीक है, अरे खड़े खड़े चलो, क्या दिक्कत। और मंकी आपकी खोपड़ी पे बैठा हुआ है, वारा मंकी, अरे ऐसे नहीं होता है मंकी, मतलब बैठा ये मंकी है, इसको मंकी कहते हैं, और ये मैन है। अब जरा समझिएगा, और कह ये रहे हैं कि monkey sitting on the top of the man cycling smoothly on a circular track, तो इसको पॉइंट ऑब्जेक्ट मानेंगे कि नहीं मानेंगे?
आप कह रहे हैं नहीं मानेंगे, जरा समझिएगा, यानी इसका मास कुछ न कुछ कंसीडर किया जाएगा। सिंपल सी बात है कि अगर वो ट्रैक, मतलब देखिए, अगर ट्रैक की लंबाई in comparison to size of the monkey and man बहुत ज़्यादा है तो उसको आप पॉइंट ऑब्जेक्ट मानेंगे, लेकिन ट्रैक की लंबाई तो दी नहीं है, लेकिन लंबाई छुपी है इसके वर्ड स्मूथली में। उन्होंने कहा कि sitting on the top of the man cycling smoothly. देखो ध्यान से, जब वो सर्कुलर ट्रैक में घूमेगा ना, ऐसे मंकी, मंकी मतलब मैन घूमेगा ना, तो एक्चुअली में मैन कुछ इस तरीके से घूम रहा होगा, क्यों? वर्टिकल से कुछ झुकेगा ना, और बैठा है कैसे, वो मैन ऐसे बैठा हुआ है साइकिल पे, ठीक है, उसके ऊपर खोपड़ी पे मंकी, ऐसा होता नहीं, ऐसे बनाने में क्या दिक्कत है, ये मंकी बैठा हुआ है, हैं, क्या बात है, अरे कुछ भी है उसमें क्या दिक्कत है, ये मंकी है। तो अगर वो ज़्यादा झुकेगा तो मंकी गिर नहीं जाएगा, तो मंकी का वेट नीचे काम कर रहा है, और वो कह रहे हैं स्मूथली कर रहा है, इसका मतलब क्या होता है कि ट्रैक बहुत बड़ा रहा होगा, तभी हमने क्या कहा था, अगर सर्कुलर ट्रैक छोटा है तो आपको उस ट्रैक में चलने के लिए आपको ज़्यादा झुकना पड़ेगा, और झुकेंगे तो मंकी का कुछ मास होगा, मंकी गिर जाएगा, स्लिप कर जाएगा। अब वो ये तो दिया नहीं कि फेविकोल से चिपका हुआ है, ठीक है। स्मूथली चलने का मतलब होता है कि track in size of man and monkey बहुत बड़ा है, यानी कि ट्रैक की लंबाई मंकी और मैन की साइज से बड़ी है, तो उसको क्या माना जाएगा, it can be considered at point object. अगर आप उसका साइज को मान-, मानेंगे ना मंकी का, तो गिर जाएगा वो। अगर, अगर बहुत साइज छोटी होती तो उसको पॉइंट ऑब्जेक्ट ना मानते। बहुत बड़ा ट्रैक है, क्योंकि स्मूथली वर्ड का मतलब होता है, हमने बताया था कि अगर सर्कुलर ट्रैक में आप दूर से चलेंगे तो आप बिना झुके आराम से चले जाएँगे, अगर बहुत ज़्यादा नज़दीक झुक जाएँगे तो आपको ज़्यादा झुकना पड़ेगा अगर रेडियस कम करेंगे। समझ में बात नहीं आई? तो it can be considered at point object, ठीक है। तीसरा कंसेप्ट समझिएगा, देखिए तीसरा कंसेप्ट ये है कि spinning cricket ball that turn sharply on hitting the ground. देखो अगर कोई बॉल होती, इधर देखिए, ऊपर से फ्रीली आप फेंक देते हैं और वो नीचे गिर के ऊपर कहीं भी जाती, कोई मतलब नहीं था, तो, तो उसको हम पॉइंट ऑब्जेक्ट नहीं मानते, सॉरी क्या उल्टा बोल रहे हैं, उसको नहीं, उसको पॉइंट ऑब्जेक्ट मान सकते हैं क्योंकि साइज ऑफ द बॉल से कोई मतलब नहीं है। लेकिन स्पिनर में क्या होता है, अब ज़्यादा मैं क्रिकेट जानता नहीं हूँ, होता क्या है स्पिन में क्या होता है कि बॉल को वो रोटेट कर देते हैं, और रोटेट करके जब टप्पा खाती है ना तो बहुत दूर तक वो नहीं जाती है, केवल अलग डायरेक्शन में केवल पुश हो जाती है, अलग डायरेक्शन चली जाती है। उसका रीज़न है वो थोड़ा सा मुड़ जाती है तो ऐसे, ठीक है। तो स्पिनिंग बॉल क्या होती है कि ये स्पिन कर रही है, ऐसे स्पिन करती है ना, तो स्पिन करना किस पर डिपेंड करता है, एक तो उसकी रेडियस पर डिपेंड करता है, कि कैसे स्पिन करेगी, यानी कि उसका स्पिन करना और टप्पा खा के किसी और डायरेक्शन में जाना, ये इसका रेडियस पर भी डिपेंड करती है। यानी कि स्पिन करने, करने वाली बॉल की ज़मीन में गिरने और उसके रिबाउंड होने में बॉल की साइज़ का रोल मायने रखता है, क्योंकि इसके बाद ये बहुत दूर तक नहीं जाती है। और हमने कहा अगर बॉडी बहुत दूर तक नहीं जाती है तो बॉडी की साइज़ फिलहाल मानी जाएगी, तो it can not be considered at point object. ये पॉइंट ऑब्जेक्ट नहीं माना जाएगा, इसमें इस बॉल की साइज़ का भी रोल रहेगा, स्पिन में उसका कंसीडर किया जाएगा कि किस उससे जो स्पिन कर रही है, क्योंकि आप जानते हैं स्पिन का जो वेलोसिटी होती है वो होती है आर ओमेगा, तो आर पर वो डिपेंड करता है, रेडियस पर डिपेंड करता है, यानी कि स्पिन करना, टकराना, ये बॉल की साइज़ पर डिपेंड कर रहा है। तो बॉल को पॉइंट ऑब्जेक्ट नहीं मान सकते, मतलब बॉल में कुछ कुछ साइज होगी इसकी, समझ में बात। तीसरी बात कह रहे हैं कि tumbling beaker that slipped off the edge of the table. जरा देखिए ध्यान से, अगर कोई बीकर आप लीजिए और ऐसे गिरा दीजिए, जरा देखिए टप, काम खत्म, वो एक पॉइंट ऑब्जेक्ट है। लेकिन अगर कोई बॉडी आप यहाँ पर ले जाते हैं और एक बीकर है, मान लिया ऐसे बीकर होता है, ये बीकर है, और यहाँ पर आप इसको गिराते हैं ऐसे नहीं, इसको लुढ़का देते हैं, तो जिसमें झुकेगा ना ऐसे, जिसका सेंटर ऑफ मास कहाँ काम करेगा, कितने एंगल से घूमेगा, इस पर भी ये डिपेंड करेगा, ठीक है, कितने कॉर्नर से गिरता है जाकर के, ये सबको डिपेंड करता है। यानी कि इसका लुढ़कना, इसका ना स्लिप होना कॉर्नर ऑफ द टेबल पे, इसकी साइज पर डिपेंड करता है, तो इसको पॉइंट ऑब्जेक्ट नहीं माना जाएगा, ठीक है, it can not be considered a point object. अगर फ्रीली आप बीकर को मान के ऊपर से फेंक दीजिए तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन वो लुढ़क रहा है, ठीक है, वो डिपेंड करता है उसके बेस पे डिपेंड करता है। एक बीकर लिया, पता है उसका बेस पतला है, जल्दी लुढ़क जाएगा, बेस बड़ा है, लुढ़कने में थोड़ा सा टाइम लगाएगा, इसका मतलब उसकी साइज पर, उसके शेप पर ये डिपेंड करता है, तो इसको, उसको पॉइंट ऑब्जेक्ट नहीं मानेंगे। तो बात समझ में आ गई। तो this is the answer of question number 3.1।